गर्णल से 2 करोर की थगी में सामने आया थाइलेंड और कमबोडिया कनेक्शन, जानिए मामला नॉइडा के रिटायर्ड मेज़र जनरल से फ्रॉड मामले में बड़ा खुलासा सामने आया है थाइलेंड और कमबोडिया में बैठे ठग NCR में वारदात को अंजाम दे रहे हैं इस प्रकार के मामलों ने पुलिस का माथा ठंका दिया लोगों को डिजिटल अरेस्ट जैसे मामलों से सतर्क रहने को कहा गया है मोहन, राकेश और संतोष ये सभी बदले हुए नाम है और पिछले कुछ महीने में पुलिस की गिरफ्ट में आ चुके है इनकी गलती ये थी कि इन्होंने अपना बैंक अकाउंट अलग-अलग कारणों से किसी अंजान को यूज करने दिया यहां यूज का मतलब रुप्य जमा करने से है इस तरह की मुसीबत में सिर्फ ये तीनों ही नहीं बल्कि पूरे देश में इनके जैसे लाकों लोग फंस रहे हैं अगर आप भी इस तरह की गलती कर रहे हैं तो सावधान हो जाएं दरसल जिन पर भरोसा करके आप अपना खाता दे रहे हैं वो ठग की रोह से जुड़े हो सकते हैं नौईडा में रिटायर्ड मेजर जनरल से दो करोर रुप्य की ठगी में भी जालसाजों ने सारी रिकम किराय के खातों में ही ट्रांसफर कराई थी पुलिस ने इस मामले में तीन थगों को शनिवार को अरेस्ट किया था लेकिन इस केस में रविवार को बेहधी चोकाने वाली जानकारी सामने आई है पुलिस का कहना है कि डिजिटल अरेस्ट से जुड़ी इस ठगी का थाइलेंड, कमबोडिया और सिंगापो से कनेक्शन है पुलिस सूत्रों ने बताया कि आरोपियों ने पूछताच में बताया है कि नौईदा के इस केस में इन्होंने रिटायर्ड मेजर जनरल से एक बार बात की थी इसके बाद इन्होंने विदेश में बैठे थगों के पास को और ट्रांसफर कर दी थी इनके लिए बैंक अकाउंट्स भी इन्होंने उपलब्द कराया था रिटायर्ड मेजर जनरल को विदेश में बैठे जाल साजों ने डिजिटल अरेस्ट किया था गिरफ्तार तीनों थगों ने पुलिस को बताया है कि इनका काम थाइलेंड, कमबोडिया और सिंगापो में बैठे साइबर क्रिमिनल्स को बैंक अकाउंट्स उपलब्द कराना और नंबर मुहया कराना है इस काम के लिए ये लोग पीजी में रहकर पढ़ाई करने वाले स्टुडेंट्स को टारगेट करते हैं उन्हें कुछ कमीशन देने का जहासा देकर बैंक अकाउंट किराए पर लेते हैं और फिर उसमें पैसा आता है पीजी और अन्य खर्चों की वज़े से छात्र भी आसानी से जाल में फंस जाते हैं इसके अलावा ये लोग मजदूरों को भी कुछ पैसा देकर उनके नाम से सिन निकलवाते हैं जिसका इस्तिमाल थगी के लिए होता है पहली कॉल इनी नंबरों से भारत से की जाती है इसमें ट्राइकर्मी और कुरियर कमपनी के कर्मचारी बनकर लोगों को कॉल कर पार्सल पकड़े जाने की सूचना देते हैं इसके बाद कॉल विदेश में फरजी पुलिस वालों को भेज दी जाती है यहां से सारा खेल शुरू होता है पूचताच में सचन ने बताया कि मज़़ूरों में भी हमारा फोकस रेस्टरेंट्स में काम करने वालों पर होता है ये लोग कुछ रुप्य का लालच में आसानी से सिम खरीद कर दे देते हैं आरोपी सचन का कहना है कि विदेश में बैठे राजस्थान के थक कमीशन लेकर बैंक खाते में आये जालसाजी के रुपय से क्रिप्टो करन्सी खरीदते हैं इसके बाद इन क्रिप्टो करन्सी को आसानी से विदेश में गिरोह के पास भेज देते हैं पुलिस अधिकारियों के मताबिक सभी स्टुडेंट्स को भी जाच के दाएरे में लिया जाएगा अभी गैन का एक सगना मुंबई क्राइम ब्रांच के पुलिस की गिरफ्ट में है उससे भी पूछताच में की जाएगी 150 से अधिक स्टुडेंट्स बैंक अकाउंट यूज पकड़े गए तीनों थगों ने जिन खातों का थगी के लिए किराय पर लिया था पुलिस ने उसे फ्रीज करा दिया है इन में से 76 खातों का ब्योरा पुलिस ने जुटा भी लिया है पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार इन तीनों बदमाशों की ओर से विदेश में बैठी गैंग को ये खाते दिये गए थे इनकी ओर से दिये खातों में अलग-अलग राज्यों से रुपे आये हैं तमिलनाडू में हुई ठगी में आठ अकाउंट करनाटक में 20 खाते, महराष्ट में 13 खाते, तिलंगाना में 7, आंध्र प्रदेश में 5, दिल्ली में 3, हर्याना में 3, पश्चिम बंगाल में 3, गुझरात में 2, जारकंड में 2, केरल में 2, औरिसा में 2, राजस्थान में 2, उत्तर प्रदेश में 2, चतीसकर में 1 और उत्तरा कि खाते हैं डिजिटल अरेस्ट और निवेश के नाम पर थगी जैसे मामलों को कम करने के लिए नौईदा साइब थाने की पुलिस ने एडवाईजरी जारी की है सारवजनिक स्थानों पर पोस्ट लगा कर लोगों को जागरूप किये जाने पर जोर दिया है वहीं हर रविव को सोसाइटी और कॉलेजों में जाकर थगी से बचने का तरीका बताया जाएगा